अस्सलामुअलैकुम guys, welcome back to my YouTube channel quick learning with Noor. आज के लेक्चर में हम bapsi sidhwa के most famous novel ice candy man और Cracking India की डिटेल्ड summary को कवर करने लगे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल नॉवल का स्टार्ट अल्लामा इकबाल की most famous poem complaint to God की एक वर्स से होता है और इसके बाद नॉवल की चाइल्ड नरेटर यानी कि लेनी को इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। लेनी एक इंट्रोवर्ट होती है। इंट्रोवर्ट एक ऐसे पर्सन को कहा जाता है जो अपने माइंड में तो बहुत कुछ सोचता है मगर किसी के साथ भी अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं करता। लेनी अपना ज़्यादातर टाइम अपनी आया शांता के साथ गुजारती है। एक दिन लेनी अपने प्रैम में बैठी हुई आया के साथ कहीं पर जा रही होती है कि रास्ते में उन्हें एक इंग्लिशमैन मिल जाता है जो कि आया से ये कहता है कि वो लेनी को इस प्रैम से बाहर निकाले, मगर आया उस इंग्लिशमैन को ये एक्सप्लेन करती है कि लेनी पोलियो की वजह से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है जिसकी वजह से वो प्रैम को यूज़ करती है। लेनी इस नॉवल में एक कीन ऑब्जर्वर का रोल प्ले करती है जो कि ये अच्छी तरह जानती है कि आया की गॉर्जियस बॉडी की वजह से लोग उसकी तरफ बहुत ज़्यादा माइल होते हैं। वो ये भी नोटिस करती है कि हत्ता के भीख मांगने वाले बुरे और जवान आदमी भी आया की फेमिनिन ग्रेस की वजह से उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ करते हैं। कर्नल बरूचा लेनी का डॉक्टर है जो कि एक हॉस्पिटल में सर्जन होता है और ये point objective point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आया लेनी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है और उसी की वजह से लेनी को हॉस्पिटल ले जाया जाता है और पहली ही कोशिश में लेनी की टांग से प्लास्टर रिमूव कर दिया जाता है, मगर फिर भी लेनी को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है और उसे चलने में भी बहुत ज़्यादा दुश्वारी पेश आती है। लेनी की टांग पर एक नया प्लास्टर भी करवाया जाता है और वो दर्द से हर वक्त चीखती रहती है, मगर उसकी माँ इस सारे टाइम पीरियड में उसे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। आगे हम लेनी के ऑपरेशन को डिस्कस करेंगे। लेनी के ऑपरेशन की न्यूज़ लाहौर से बिलोंग करने वाली स्मॉल पारसी कम्युनिटी में फैल जाती है, क्योंकि लाहौर वो एरिया होता है जो कि आजकल पाकिस्तान से बिलोंग करता है। इसी वजह से वहाँ पर मुसलमानों की तादाद ज़्यादा होती है जबकि पारसी कम्युनिटी कम तादाद में पाई जाती है। लेनी के घर पर अक्सर लाहौर में रहने वाली पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले लोग उसे विजिट करने आते हैं, मगर लेनी बड़ी बेताबी से अपनी गॉड मदर के आने का वेट करती रहती है और बेड पर लेटे हुए अपने पेरेंट्स और विजिटर्स के रिएक्शंस को कीनली ऑब्जर्व भी करती है। एक महीने के बाद लेनी का डॉक्टर उसे ये अलाउ कर देता है कि वो स्ट्रॉलर की मदद से अपने घर से बाहर निकल सकती है। इस इंसिडेंट के बाद लेनी की अठारह साल आया शांता उसे रिफ्रेश करने के लिए एक जू में लेकर जाती है। लेनी की आया यानी कि शांता के बहुत सारे एडमायरर्स में the ice candy man भी शामिल होता है। लेनी की दूसरी साथी एक इलेक्ट्रिक आंट होती है जो कि एक बेवा होती है और उसका एक भाई भी होता है जिसका नाम आदि होता है, लेकिन लेनी उसे सिसी कहकर पुकारती है। आदि स्कूल पढ़ने जाता है जबकि लेनी अपने घर पर ही पढ़ती है और इन सारे एलिमेंट से bapsi sidhwa इस नॉवल में ऑटोबायोग्राफिकल टच भी देती हैं। आगे दिल नवाज के टाइम और सीजन चेंज होने के साथ साथ चेंज होने वाले प्रोफेशंस को भी डिस्कस किया जाता है। सर्दियों के मौसम में दिल नवाज ice candy man से चेंज होकर एक बर्ड मैन बन जाता है। अरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग करने वाले लेडीज ice candy man के पास आती हैं और उसे कुछ पैसे देती हैं ताकि वो उन बर्ड्स को फ्री कर दे।
Ice candy man एक चैटर बॉक्स की तरह होता है और वो किसी भी टॉपिक पर किसी भी वक्त बात करने के लिए तैयार रहता है। एक दिन ये वाकया पेश आता है कि पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले लोग पारसी टेम्पल की कम्युनिटी हॉल में इकट्ठे होते हैं। वहाँ पर दो पादरी भी मौजूद होते हैं जो कि आग की पूजा करने के लिए तैयार होते हैं और लेनी इस सारे सीन को बड़े क्यूरियोसिटी के साथ ऑब्जर्व कर रही होती है। स्वराज पर खड़े होते ही पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले लोगों के दरमियान मीटिंग शुरू हो जाती है। नॉवल की नरेशन में बहुत सारे पॉलिटिकल मैटर्स को भी ऐड किया गया है, जिससे ये प्रूव होता है कि ये नॉवल पॉलिटिकल मैटर्स पर भी बेस करती है। कर्नल बरूचा वहां पर प्रेजेंट सारी पारसी कम्युनिटी को लेटेस्ट पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के बारे में भी बताता है। मीटिंग में डिस्कशंस और क्वेश्चंस होने के बाद सारी पारसी कम्युनिटी इस बात पर एग्री हो जाती है कि वो मिडल पाथ को अडॉप्ट करेंगे, यानी कि वो पार्टीशन में होने वाले सारे इवेंट्स को अपनी आंखों से ऑब्जर्व करेंगे मगर किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं करेंगे। वो उन इंडियन नेशनलिस्ट का साथ नहीं देंगे जो कि ब्रिटिश के राज के खिलाफ हैं और वो अपने इस डिलेमा से बाहर नहीं निकल पाते। हेल्पलेस लेनी की आया शांता एक केयर टेकर से बढ़कर एक सिस्टर की तरह उसे सपोर्ट करती है और लेनी की मदर भी उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। लेनी का घर काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है और उसके घर के एक पोर्शन को शंकर को किराए पर दे दिया जाता है, जिनकी अभी अभी शादी हुई होती है। शंकर की बीवी का नाम गीता होता है और जब भी शंकर घर वापस आता है तो गीता उसे वार्मली वेलकम करती है। इसके बाद गीता, इमामदीन और हरी के करेक्टर को डिस्क्राइब किया जाता है। गीता एक अच्छी कुक होने के साथ साथ एक बहुत ही अच्छी स्टोरी टेलर भी होती है। गीता की कहानियों को सारे बच्चे बड़ी गौर से सुनते हैं, जिसकी वजह से वो बच्चों में बहुत ज़्यादा मशहूर हो जाती है। इसके बाद नॉवलिस्ट bapsi sidhwa रीडर्स के सामने हरी के करेक्टर को पोर्ट्रे करती है, जो कि प्रोफेशन के एतबार से एक गार्डनर होता है। नॉवल में इमामदीन का करेक्टर भी एक वाइटल रोल प्ले करता है, जो कि लेनी के घर पर एक कुक होने के साथ साथ एक सपोर्टिव रोल भी अदा करता है। इमामदीन की उम्र पैंसठ साल होती है और उसे इस नॉवल में tall, big bellied, barrel chested और रॉबस्ट पर्सन के तौर पर पोर्ट्रे किया गया है। इमामदीन को अपने फारिग वक्त में बच्चों के साथ खेलना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, लेकिन वो पार्टीशन के टाइम पीरियड में बहुत सारे हिंदुओं को मुसलमानों से बचाता है। एक दिन इमामदीन लेनी को अपनी बाईसाइकिल पर बिठाकर अपने गांव पीर पिंडू घुमाने लेकर जाता है। लेनी इस गांव की हर चीज़ को बड़ा कीनली ऑब्जर्व करती है और वो वहां पर बच्चों यानी कि राना और उसकी बहनों यानी कि खदीजा और परवीन से भी मिलती है। पीर पिंडू एक ऐसा गांव होता है जहां पर हिंदू, सिख और मुसलमान बड़े आराम सुकून से एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं और पीर पिंडू से बिलोंग करने वाले बहुत सारे देहाती दूसरे शहरों यानी कि बिहार और बंगाल की सिचुएशन के बारे में डिस्कस करते हुए नजर आते हैं। वो हिंदू और मुसलमानों के झगड़ों की खबर को सुनकर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं और सारा इल्ज़ाम ब्रिटिश गवर्नमेंट पर लगाते हैं, क्योंकि ब्रिटिश की गवर्नमेंट मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान कम्युनल राइट्स को पैदा करने के बाद कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं करती। पीर पिंडू का चौधरी उस गांव से बिलोंग करने वाले सब लोगों को इस बात का यकीन दिलाता है कि अगर उस गांव में कोई तबाही होगी तो वो सब लोगों को बचा लेगा।
बाद में लेनी और इमामदीन लाहौर में लेनी के घर वापस आ जाते हैं। आया के एडमायरर्स में दो लोग और शामिल हो जाते हैं, जिसमें एक चाइना से बिलोंग करने वाला आदमी होता है और दूसरा एक पठान होता है। वो दोनों आया से बात करने के बहाने रोजाना लेनी के घर जाना शुरू कर देते हैं। लेनी पोलियो की वजह से प्रॉपर स्कूलिंग और एजुकेशनल सिस्टम को एंजॉय नहीं कर पाती, लेकिन क्योंकि उसे पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक होता है, इसी वजह से वो अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू करने के लिए अपनी आया शांता के साथ मिसेस पेन के यहाँ जाया करती है। मिसेस पेन का घर जेल रोड पर लेनी की गॉड मदर के घर के आगे वाक़ होता है। लेनी की आया शांता उसे मिसेस पेंस के घर लेकर जाती है और ट्यूशन के बाद लेनी अपनी गॉड मदर के घर भी जाया करती है। एक दिन महात्मा गांधी लाहौर का विजिट करता है और लेनी गांधी जी से मिलने अपनी मदर के साथ वहां जाती है। लेनी गांधी जी को देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती है क्योंकि उसने गांधी जी के बारे में सिर्फ यही सुना था कि वो एक मिथिक फिगर है। गांधी जी पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले सब लोगों को यही मशवरा देते हैं कि वो एनिमा थेरेपी को फॉलो करें, मगर लेनी इस बात को समझने में नाकाम हो जाती है कि क्यों सब लोग गांधी जी को एक सेंट का दर्जा देते हैं और उन्हें एक सेंट कहकर पुकारते हैं। लेनी महात्मा गांधी को ऐसे डिस्क्राइब करती है, he is half clown and half demon, यानी कि महात्मा गांधी कभी तो उसे एक मस्करा दिखाई देता है या फिर उसे वो एक शैतान समझती है। अप्रैल का महीना शुरू हो चुका है और लाहौर में रहने वाले लोगों में एक दूसरे से बदला लेने की गर्मी पैदा होती जा रही है। ice candy man को ऐसा महसूस होना शुरू हो जाता है कि उसका बिजनेस दिन ब दिन तरक्की पकड़ता जा रहा है। ये फैक्ट सबके सामने अब क्लियर होता जा रहा है कि सब कॉन्टिनेंट इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड होने वाला है। मुस्लिम लीग ये चाहती है कि सब कॉन्टिनेंट में रहने वाले मुसलमानों को पाकिस्तान एक सेपरेट कंट्री के तौर पर दे दिया जाए। इमाम दीन डिफरेंट सिटीज में होने वाली कम्युनल राइट्स की न्यूज़ को सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और अपने गांव पीर पिंडू जाने का फैसला करता है। लेनी भी इस बात पर बहुत ज़्यादा इसरार करती है कि वो इमामदीन के साथ एक ट्रिप पर उसके गांव पीर पिंडू में जाएगी। लेनी को अभी भी ये अच्छे से याद होता है कि वो पहले भी इमामदीन के साथ उसके गांव पीर पिंडू जा चुकी है और उसने वहां पर क्या कुछ देखा था। बैसाखी के मौके पर वो बाकी लोगों के साथ गांव के करीब डेरा टैक्सिंग पर भी जाती है। डेरा टैक्सिंग जाने के लिए लेनी और इमामदीन के साथ दोस्त मोहम्मद भी चल पड़ता है। वो वहां पर मेले और खाने को एंजॉय करते हैं। कुछ दिन बाद इमामदीन के रिश्तेदार लाहौर में उसके पास रहने के लिए चले आते हैं और उन्हें सर्वेंट क्वार्टर में रखा जाता है। पीर पिंडू गांव में भी कुछ मिलिट्री ट्रक्स आते हैं ताकि पार्टीशन के टाइम पीरियड में मुसलमानों को महफूज जगह पर पहुंचाया जा सके। मगर मुसलमान किसान अभी भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं क्योंकि वो अचानक से ही अपने घरों, प्रॉपर्टीज़ और काश्तकारी को छोड़कर नहीं जा सकते। मिस्टर रोगर पुलिस का एक जनरल इंस्पेक्टर होता है और उसकी डेड बॉडी गटर में मिलती है, जो कि ये प्रूव करती है कि पार्टीशन के टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा ब्लड शेड हुआ था। इंडिया में रहने वाले बहुत सारे बच्चे, जिनमें लेनी भी शामिल है, उसे ये एक स्ट्रेंज इंसिडेंट नज़र आता है। आया को मसा के गाने बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, जबकि दूसरी तरफ ice candy man आया को पसंद करता है। इसके साथ साथ ice candy man अपने इर्द गिर्द के इलाकों में होने वाली डेवलपमेंट पर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहता है।
डिफरेंट रिलीजन से बिलोंग करने वाले लोग यानी कि सिख, हिंदू और मुसलमान महफूज जगह पर शिफ्ट होना शुरू कर देते हैं। कम्युनल रायट्स बड़े बड़े शहरों से निकलकर पीर पिंडू जैसे छोटे छोटे गाँव में भी फैलना शुरू हो जाता है। मुसलमान और सिख एक दूसरे की जान के दुश्मन और एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। पीर पिंडू एक ऐसा गाँव था जहाँ पर मुसलमान, हिंदू और सिख आराम सुकून से एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे, मगर पार्टीशन के दौरान होने वाली कम्युनल रायट्स की वजह से वो एक दूसरे की जान के दुश्मन बन जाते हैं और एक दूसरे का चेहरा देखना भी पसंद नहीं करते। क्योंकि लाहौर में मुसलमानों की तादाद ज़्यादा होती है और ये एरिया पाकिस्तान को जाना होता है, इसी वजह से हिंदू और सिख अपने घरों को छोड़कर अमृतसर चले जाते हैं। 1947 में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स इतनी ज़्यादा नहीं थी, इस वजह से लोग ऑल इंडिया रेडियो पर ये अनाउंसमेंट सुनते थे कि सब कॉन्टिनेंट के सारे डिस्ट्रिक्ट्स को इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड किया जा रहा है। पाकिस्तान में रहने वाली पारसी कम्युनिटी अभी तक तो सेफ होती है, मगर उन्हें भी अपने फ्यूचर के बारे में फिक्र होना शुरू हो जाती है। मुसलमान भी मुस्लिम मॉब्स बनकर पाकिस्तान आने वाली ट्रेन में मुसलमानों की लाशों का बदला लेने के लिए हिंदुओं के घर पर अटैक करना शुरू कर देते हैं। मुसलमानों का एक हजूम लेनी के घर के बाहर भी इकट्ठा हो जाता है और इस घर में काम करने वाले हिंदू सर्वेंट्स के बारे में पूछना शुरू कर देता है। क्योंकि मुसलमानों की पारसी से पर्सनली कोई भी दुश्मनी नहीं होती, इसी वजह से पारसी कम्युनिटी उनसे बिल्कुल सेफ होती है। जब इमाम दीन से घर में काम करने वाले दूसरे नौकरों के बारे में पूछा जाता है तो वो ये वजाहत पेश करता है कि हरी मुसलमान हो गया है और उसका नाम अब हिम्मत अली है। मगर जब उसे लेनी की केयर टेकर हिंदू आया शांता के बारे में पूछा जाता है तो वो ये झूठ बोल देता है कि वो यहाँ से जा चुकी है। मगर जब वो इमाम दीन को इस बात पर इसरार करते हैं कि वो खुदा की कसम खाए तो वो खुदा की झूठी कसम खा लेता है ताकि शांता की ज़िंदगी को बचाया जा सके। इतने में ही ice candy man वहाँ पर आ जाता है और लेनी से आया के बारे में पूछना शुरू कर देता है, क्योंकि लेनी एक मासूम बच्ची होती है और वो ice candy man पर यकीन करती है, इसी वजह से वो उसके कान में ये बता देती है कि आया अंदर छुपी हुई है। और यहीं से ice candy man का करेक्टर एक नॉर्मल पर्सन से चेंज होकर एक विलन बन जाता है, क्योंकि वो मुस्लिम मॉब्स को ये बता देता है कि हिंदू आया अंदर ही छुपी हुई है। इसके बाद मुसलमानों का एक हजूम अंदर जाकर आया को घसीटते हुए बाहर ले आते हैं और इससे लेनी को बहुत ज़्यादा शॉक मिलता है और वो अपनी सच्चाई पर पछताना शुरू कर देती है। लेनी को उस दिन ये पता चलता है A truth can also ruin one's life. उस दिन लेनी को ये सबक मिलता है कि हमें हमेशा सच नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि कभी कभार हमारा सच किसी दूसरे इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देता है। मुस्लिम मॉब्स हिंदू आया का रेप कर देते हैं। उसके बाद ice candy man आया को हीरा मंडी ले जाता है, जिसे प्रोस्टिट्यूट्स का बाजार भी कहा जाता है। Ice candy man की मदर भी कभी प्रोस्टिट्यूट हुआ करती थी और ice candy man खुद भी एक दलाल बन जाता है और उसे उर्दू पोइट्री को रिसाइट करना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। वो अक्सर उर्दू पोइट्री की कुछ वर्सेस को रिसाइट करता हुआ नजर आता है, जो कि उसकी फेवरेट हॉबी होती है। इसके बाद इमाम दीन की फैमिली के गांव यानी कि पीर पिंडू में होने वाले ब्लड शेड को डीपली डिस्क्राइब किया गया है।
पीर पिंडू गांव में सिखों का एक हजूम आकर मुस्लिम कम्युनिटी पर अटैक करना शुरू कर देता है। इमाम दीन की फैमिली भी बहुत ज़्यादा ख़तरे में होती है, मगर कुछ भी नहीं किया जा सकता। 1947 में होने वाली पार्टीशन की वजह से हर तरफ कन्फ्यूजन और क्योस फैला होता है और किसी की जान भी महफूज नहीं होती। पीर पिंडू गांव में रहने वाले मुसलमानों का बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया जाता है और मुसलमान औरतों का रेप कर दिया जाता है। इसके अलावा बच्चों का भी बेरहमी के साथ कत्ल कर दिया जाता है और इसके बाद राना की कंडीशन को पोर्ट्रे किया जाता है, जो कि लेनी से तब मिलता है जब वो पहली दफ़ा पीर पिंडू गांव में इमाम दीन के साथ आती है। राना भी बहुत ज़्यादा ज़ख्मी होता है और वो मुसलमानों की लाशों के नीचे खुद को छुपा लेता है, जिसकी वजह से उसकी जान बच जाती है। कुछ देर के बाद वो हिफाजत के साथ दूसरी जगह पर पहुंच जाता है। नॉवलिस्ट bapsi sidhwa ने उसकी हाइड एंड सीक वाली जर्नी को बड़ी डिटेल के साथ डिस्क्राइब किया है। bapsi sidhwa अपने नॉवल के 15 पेजेस में राना के पीर पिंडू गांव से एस्केप होने को नरेट करती है, यानी कि वो इस पॉइंट पर एम्फसाइज करने की कोशिश करती हैं कि पार्टीशन के टाइम पीरियड में कुछ लोग वहां से बचकर फरार हो जाते हैं। राना एक छोटी उम्र का लड़का होता है जो कि बहुत ज़्यादा ज़ख्मी होता है और पार्टीशन का इवेंट उसे बहुत ज़्यादा शॉक कर देता है, जो कि अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए पीर पिंडू गांव से निकलकर वहां से भाग जाता है, मगर वो दुनिया में खुद को अकेला पाता है क्योंकि उसकी फैमिली और पीर पिंडू गांव में रहने वाले दूसरे लोगों का ब्रूटली मर्डर कर दिया जाता है और इस दुनिया में उसका कोई भी बाकी नहीं रहता। पार्टीशन के टाइम पीरियड में ये पहले ही डिसाइड किया जा चुका था कि पीर पिंडू गांव से बिलोंग करने वाली खवातीन और लड़कियां रेप होकर अपने घर वालों की इज्जत को ख़राब करने की बजाय चौधरी के घर पर इकट्ठी हो जाएंगी और घर के इर्द गिर्द केरोसिन ऑयल को गिराकर खुद को जिंदा जला देंगी ताकि उनके ख़ानदान को बाद में मिलने वाली अजियत से बचाया जा सके। इसके अलावा ये भी डिसाइड किया गया था कि कुछ आदमियों और लड़कों को बचाकर महफूज जगह पर पहुंचा दिया जाएगा, मगर कोई भी आइडिया काम नहीं आता। मुसलमानों का बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया जाता है, औरतों की इज्जत का जनाजा निकाल दिया जाता है और बच्चों के साथ भी बड़ा बुरा सलूक किया जाता है। पीर पिंडू गाँव में सिर्फ राना ही अपनी जान को बचाकर वहां से फरार होने में कामयाब हो जाता है और बाद में वो लाहौर के एक कैंप में पनाह ले लेता है। जब वो सेफली लाहौर पहुंचने में कामयाब हो जाता है तो वो ये ऑब्जर्व करता है, It is funny, as long as I had to look out for myself I was all right, as soon as I felt safe I fainted. ये बात सोचने में बहुत ज़्यादा मज़ाहिया है कि जब भी मैं अपने आप की तरफ देखता हूँ तो मुझे ये महसूस होता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और जब भी मैं यहाँ पर अपने आप को महफूज महसूस करता हूँ तो मेरा रंग जर्द पड़ जाता है। लाहौर के कैंप पर पहुँचने से पहले राना को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और वो ये कहता है, There were too many ugly and Abandoned children like him scavenging in the looted house and the rubble of burnt out buildings. कि उसके अलावा वहाँ पर कई और ऐसे बच्चे थे जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा बदसूरत लगते थे और उनकी फैमिलीज भी उन्हें वहाँ पर बेयारो मददगार छोड़कर चली गई थी। हम लूटे हुए घरों की सफाई कर रहे थे और हम जली हुई बिल्डिंग्स की राख बन चुके थे। बाद में राना को बादामी बाग के रिफ्यूजी कैंप में ले जाया जाता है और उसके बारे में ये कहा जाता है, Chance united him with his नौनी चाची एंड इकबाल चाचा, यानी कि ये सिर्फ एक चांस था जिसने उसे उसकी नौनी चाची और इकबाल चाचा से मिला दिया। आया की एबडक्शन के बाद लेनी को आया से मिलने का मौका मिलता है और यहाँ पर bapsi sidhwa लेनी की फीलिंग्स को पोर्ट्रे करती हैं। मुसलमानों का एक ग्रुप जब लेनी के घर से आया को घसीटते हुए अपने साथ ले जाता है तो उसके बाद आया के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता है और लेनी इस सबसे बहुत ज़्यादा सैड फील करती है। Ice candy man ने आया और लेनी दोनों को धोखा दिया होता है और इस सबसे लेनी बहुत ज़्यादा शॉक होती है और इसके अलावा उसे ice candy man पर बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आता है। जैसा कि हम नॉवल के की फैक्ट्स और डिटेल summary में ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि लेनी इस नॉवल में एक कीन ऑब्जर्वर का रोल प्ले करती है और वो ice candy man के करेक्टर में इस सडन शिफ्ट को ऑब्जर्व करते हुए ये कहती है कि ice candy man completely change हो चुका है। जब वो इंडिया से पाकिस्तान आने वाली ट्रेन में मुसलमानों की लाशों को देखता है जिसमें उसकी बहनें भी शामिल होती हैं तो वो एक डिफरेंट पर्सन बन जाता है और वो आया जिसे वो बेपनाह मोहब्बत करता था अब उसके लिए सिर्फ एक हिंदू रह जाती है जिसे वो बदला लेना चाहता है। जब मुसलमानों का एक ग्रुप पारसी यानी कि लेनी के घर से आया शांता को घसीटते हुए अपने साथ ले जाता है तो इस सीन को ऐसे डिस्क्राइब किया जाता है, दे ड्रैग आया आउट, यानी कि वो आया को घसीटते हुए वहां से बाहर निकाल लेते हैं। They drag her by her arms, वो उसकी बाजू पकड़कर उसे खींचना शुरू कर देते हैं। Stretched taut and her barefoot that want to move backwards are forced forward instead, यानी कि आया उस वक्त नंगे पांव होती है और वो अपने पाँव को घसीटते हुए पीछे जाने की कोशिश करती है जबकि उसे आगे धकेला जाता है। Poor Lenny ice candy man से सच बोलने पर पछताना शुरू कर देती है क्योंकि ice candy man आया से अपना पर्सनल रिवेंज लेता है। आया के जाने के बाद लेनी बहुत ज़्यादा उदास हो जाती है और वो ये कहती है, for three days I stand in front of the bathroom mirror staring at my tongue, यानी कि तीन दिन तक मैं बाथरूम के शीशे के सामने खड़े होकर अपनी जुबान को गौर से देखती रही क्योंकि इसी जुबान से ना चाहते हुए भी मैंने ice candy man के सामने अपनी आया शांता की मुखबरी की थी। I hold the vile truth infected thing between my fingers and try to wrench it out. मैंने अपनी जुबान को अपनी उंगलियों में मजबूती से पकड़ लिया और इसे काटने की कोशिश की, but slippery and slick as a fish, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्लिपरी थी और ये मेरे हाथों से फिश की तरह फिसल गई। It slips from my fingers and mocks me with its sharp rapier tip darting as poisonous as a snake. मेरी ज़ुबान जब मेरी उंगलियों से फिसल कर अपनी तेज़ नोक के साथ मुझे ऐसे देखती है तो ऐसा लगता है कि जैसे वो सांप की तरह जहरीली हो।
I punish it with rigorous scourgings from my prickling toothbrush until it is sore and bleeding. मैं अपनी ज़ुबान को सज़ा देने के लिए टूथब्रश को अपनी ज़ुबान पर इस तरह रगड़ती हूँ कि मेरी ज़ुबान पर निशान बन जाते हैं और इससे खून निकलना शुरू हो जाता है। लेनी का ये एक्ट ये प्रूफ करता है कि ना चाहते हुए भी की जाने वाली गलती पर उसे अफसोस होता है। इसी दौरान पप्पू की शादी भी आती है, लेकिन लेनी आया के बगैर खुद को अकेला महसूस करती है। वक्त गुजरने के साथ साथ लेनी फिजिकली और मेंटली दोनों तौर पर बहुत ज़्यादा मैच्योर हो जाती है। लेनी की गॉड मदर एक इन्फ्लुएंशियल लेडी होती है जिसे लाहौर के हर कोने के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहती है और इसके अलावा वो लेनी को बहुत ज़्यादा प्यार भी करती है। आगे लेनी की आया शांता की इस नॉवल में री अपीयरेंस को नरेट किया जाता है। एक दिन जब लेनी का कज़न उसे मिलने आता है तो वो ये बताता है कि उसने आया शांता को एक टैक्सी में बैठे हुए देखा है और वो ये बताता है कि आया ने ऐसे कपड़े पहने होते हैं जैसे कि वो कोई फिल्म एक्ट्रेस हो। इसी वाक़े के कुछ दिन बाद लेनी भी आया को एक टैक्सी में बैठी हुई देखती है और वो इसकी खबर सबको कर देती है और वो सब मिलकर आया को ढूंढना शुरू कर देते हैं। पीर के दिन लेनी अपनी गॉड मदर से मिलने जाती है और उसे आया के बारे में सब कुछ बता देती है। गॉड मदर लेनी को ये बताती है कि आया का होने वाला शौहर शाम को उससे मिलने आ रहा है और लेनी बेताबी से शाम होने का इंतज़ार करना शुरू कर देती है। शाम के छः बजे आया शांता का होने वाला शौहर गॉड मदर से मिलने आता है, जो कि ना सिर्फ कोई और बल्कि ice candy man होता है। Ice candy man ने सफ़ेद रंग में मलमल के कपड़े पहने होते हैं और उसे देखकर लेनी बहुत ज़्यादा शौक हो जाती है। वो उर्दू पोइट्री की कुछ वर्सेस को रिसाइट करता है और वहाँ पर मौजूद सब लोगों को सलाम करता है। अब ice candy man का लेनी के सामने तीसरा रूप आता है और इसे देखकर वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है। वो सबको इस बात की इतला देता है कि आया शांता की उसके साथ शादी हो चुकी है और आया शांता ने खुद अपने आप को डांसर्स की फैमिली में एक्सेप्ट कर लिया है। God mother ice candy man को इस बात पर बहुत ज़्यादा डांट देती है कि तुमने आया के साथ बहुत बुरा सलूक किया है और तुमने ही मुस्लिम मॉब्स को आया शांता के बारे में बताया था, जिसके बाद उसके साथ बहुत बुरा सलूक किया गया था और उसकी एबडक्शन के भी तुम ही जिम्मेदार हो। Ice candy man अपने सारे एक्शंस को कन्फेस करते हुए बड़े ढीठपन से ये कहता है, I am a man, only dogs are faithful, if you want faith let her marry a dog. यानी कि मैं तो सिर्फ एक आम सा इंसान हूँ और डॉग्स को ही एक फेथफुल क्रिएचर कंसीडर किया जाता है। अगर तुम्हें वफा चाहिए तो तुम इसकी शादी किसी डॉग से करवा दो। मगर गॉड मदर को ice candy man की बातें सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से में ये कहती है, you have permitted your wife to be disgraced, destroyed her modesty, lived off her womanhood, and you talk of princes and poets, you are the son of pigs and pimps. यानी कि तुमने खुद अपनी बीवी को ये इजाज़त दी है कि वो सारे ज़माने में रुसवा हो और उसकी शाइस्तगी को तबाह बर्बाद कर दिया है। तुमने उससे औरत होने का हक छीन लिया है और आगे से तुम प्रिंसेस और पोइट्स की बातें करते हो, तुम तो एक दलाल के बेटे हो।
Ice candy man god mother की ये जली कटी बातें सुनकर रोना शुरू कर देता है और वो गॉड मदर से ये वादा करता है कि वो अब से आया शांता को हर तरीके से खुश रखने की पूरी कोशिश करेगा। लेनी वहाँ पर खड़ी ice candy man की सारी बातों को सुन लेती है और उसे इतना ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो ये सोचती है, There is a suffocating explosion within my eyes and head. मेरी आंखों और मेरे सर में एक ऐसा धमाका है जिसकी वजह से मेरे लिए सांस लेना मुश्किल हो रहा है। A blinding blast of pity, मेरे दिल में आया शांता के लिए बहुत ज़्यादा हमदर्दी फूट रही है। एंड डिसइल्यूजन, और मैं मायूसी का शिकार हो चुकी हूँ। एंड अ सैवेज रेग, और मुझे ice candy man पर वहशी गुस्सा आ रहा है। माई साइट इज़ डिसओरिएंटेड, मेरी नज़र भी बहुत ज़्यादा अजीब हो चुकी है। I see ice candy man float away in a bubble and dwindle to a grey speck in the aftermath of the blast. मैं यानी कि लेनी ice candy man को एक बबल की तरह आज़ाद फ्लोट करता हुआ देखती हूँ जो कि ब्लास्ट के रिजल्ट के तौर पर आहिस्ता से एक ग्रे कलर के धब्बे में चेंज हो जाता है। Ice candy man stands there with Jinnah cap in his hand and his ravaged face. Ice candy man वहाँ पर जिन्ना की टोपी को अपने हाथ में लिए हुए खड़ा था और उसका चेहरा तबाह हो चुका था। केक्ड विद मड, ऐसा दिखाई दे रहा था जैसे उसका चेहरा किसी ने मिट्टी से भर दिया था। Has turned into a tragedian's mask, और उसका चेहरा ऐसा दिखाई दे रहा था जैसे उसके साथ कोई बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो गई हो। Repentance, grief and shock are compressed into the mould of his features. पछतावा, गम और हैरानगी उसकी पर्सनैलिटी के साइलेंट फीचर्स में वाज़ेह नज़र आ रहे थे। बाद में गॉड मदर ये प्लान करती है कि वो आया को विजिट करने जाएगी जो कि शादी के बाद अब मुमताज़ हो गई है, यानी कि शादी के बाद उसने अपने हिंदू रिलीजन को छोड़ दिया है और वो एक मुसलमान बन चुकी है। इसी वजह से उसका नाम भी शांता से चेंज होकर मुमताज़ हो गया है। लेनी भी गॉड मदर से जिद करती है कि वो उनके साथ हीरा मंडी जाएगी ताकि वो अपनी आया से मिल सके। गॉड मदर भी लेनी को इनकार नहीं करती और वो दोनों टोंगा पर बैठकर हीरा मंडी चले जाते हैं। उन्हें एक बहुत ही सजे हुए कमरे में बिठाया जाता है जहां पर फूलों के छिड़काव की खुशबू भी आती है, जिससे ये क्लियर होता है कि वो हीरा मंडी के एक ब्रोथल में बैठी हुई हैं। Ice candy man अपनी मुमताज को लेकर आता है जो कि लेनी के लिए अभी भी उसकी आया होती है। लेनी आया को देखकर बहुत ज्यादा खुश होती है जो कि उसके सामने एक दुल्हन की तरह तैयार हुई होती है। लेनी आया की आंखों में उदासी को देखकर बहुत ज्यादा हैरान हो जाती है और वो ये ऑब्जर्व करते हुए कहती है, Where have the radiance and the animation gone? उसकी आंखों की वो चमक और उसकी हरकतें कहाँ चली गई हैं? Can the soul be extracted from its living body? क्या इसके जिस्म में से इसकी रूह को निकाला जा सकता है? Her vacant eyes are bigger than ever. उसकी खाली आंखें अब इतनी ज़्यादा बड़ी दिखाई देती हैं जितनी के कभी भी बड़ी दिखाई नहीं दी थी। Wide opened with what they have seen and felt. वो इतनी ज़्यादा खुली हो चुकी हैं कि वो ये देख सकते हैं कि वो क्या महसूस कर रही है। She Buries her head in me and buries me in all the finery and in the dark and musky attar of her perfume. वो मुझे सच बताने से इनकार कर देती है और मैं उसकी खूबसूरती और उसके परफ्यूम की खुशबू में खो जाती हूँ। Ice candy man आया को गॉड मदर और लेनी के पास छोड़ते हुए चाय बनाने के लिए बाहर चला जाता है। मुमताज़ यानी कि आया गॉड मदर के सामने हाथ जोड़कर ये सिफारिश करती है कि वो ice candy man के साथ अब और नहीं रह सकती और वो अपने रिश्तेदारों के पास अमृतसर जाना चाहती है। आया शांता गॉड मदर से ये जिद भी करती है कि उसे अपने ख़ानदान वालों के पास वापस जाना है। गॉड मदर आया को इस बात का यकीन दिलाती है कि उसे यहाँ से बचा लिया जाएगा और उसे उसके घर पर हिफाजत के साथ भेज दिया जाएगा। जब लैनी अपने घर वापस आ जाती है तो लैनी का कज़न उससे कोठा और उसके इम्प्रेशन के बारे में पूछता है। लैनी को अब ये बात अच्छी तरह समझ आ चुकी होती है कि डांसिंग गर्ल्स की प्लेस को कोठा कहा जाता है। इसके अलावा लैनी को ये भी समझ आ जाता है कि ice candy man हकीकत में एक मंडी पोइट है। हीरा मंडी में आया शांता से मिलने के बाद लैनी की गॉड मदर गवर्नमेंट मशीनरी से कांटेक्ट करती है। एक दिन पुलिस हीरा मंडी पर आकर रेड कर देती है और ice candy man से आया को दूर ले जाती है। आया को वारिस रोड के रिकवर्ड वुमेन्स कैंप में रखा जाता है। Ice candy man भी उस कैंप में आता है ताकि वो अपनी बिलविड आया से मिल सके, मगर उसे सिख पुलिस की तरफ से बहुत बुरी तरह पीटा जाता है क्योंकि उसने आया के साथ बहुत बुरा सलूक किया होता है। इसके बाद ice candy man एक आवारा और दुत्कारा हुआ आशिक बन जाता है जो कि अपनी लॉस्ट लव को फाइंड आउट करने की कोशिश करने लग जाता है। Ice candy man आया के लिए कैंप की दीवारों पर फूल भी लगाता है। आया को उसकी सुरीली आवाज़ भी सुनाई देती है और इसी आवाज़ में वो आया के लिए बहुत सारी नज़में भी पेश करता है। Ice candy man की तरफ से आया को फ्लावर्स और लव सॉन्ग्स प्रेजेंट करना काफ़ी दिनों तक जारी रहता है। एक दिन लैनी को ये खबर मिलती है कि आया को उसकी फैमिली के पास अमृतसर भेज दिया गया है और इसके अलावा ये खबर भी मिलती है कि ice candy man Wagah border के पार भी आया का पीछा करता है और इस तरह ये नॉवल एक सैड और ट्रेजिक नोट के साथ ख़त्म हो जाती है। नॉवल में बहुत सारे मर्डर और वायलेंस के सीन्स को एक चाइल्ड नरेटर की नज़रों से ऑब्जर्व किया गया है और नॉवल के बारे में यह अंडरस्टैंड किया जा सकता है। The novel is a masterful work of history as it relates political events through the eyes of a child. इस नॉवल को हिस्ट्री का एक मास्टरफुल वर्क कंसीडर किया जाता है क्योंकि इसमें एक चाइल्ड की आंखों से पॉलिटिकल इवेंट्स को पोर्ट्रे किया जाता है। नॉवल में दिखाए जाने वाले मेजर सीन्स को ऐसे पोर्ट्रे किया जाता है। The bloody partition of India through the eyes of a girl, Lenny, growing up in a Parsi family, surviving through female bonding and rebellion. यानी कि ये नॉवल इंडिया यानी कि सब कॉन्टिनेंट में होने वाली ब्लडी पार्टीशन पर बेस करता है और इस नॉवल को एक चाइल्ड गर्ल यानी कि लेनी की आंखों से ऑब्जर्व किया जाता है जो कि एक पारसी फैमिली में ग्रो करती है, जो कि 1947 में होने वाली पार्टीशन में फीमेल बॉन्डिंग और रिबेलियन से सर्वाइव करती हुई दिखाई देती है। नॉवल के डिटेल्ड summary और कोट्स को कवर करने के बाद अब हम इस नॉवल के मेजर ThemesThemesको कवर करेंगे। इस नॉवल में यूज होने वाले मेजर ThemesThemesमें partition of subcontinent into India and Pakistan, search for the identity, Ice candy man के करेक्टर के थ्रू बिट्रियल, लेनी के करेक्टर के थ्रू इनोसेंस, इमामदीन के करेक्टर के थ्रू लॉयल्टी, वॉयलेंस और मैसिव किलिंग को प्रेजेंट किया गया है, जिसमें से नॉवल का प्रोमिनेंट थीम पार्टीशन है, क्योंकि यह नॉवल ओवरऑल पार्टीशन पर बेस करती है। The most important questions that the examiner can ask from this novel are: prove the novel Ice Candy Man to be a post partition novel और discuss the autobiographical elements through the comparison of character of Lennie with Bapsi Sidhwa, describe the character symbolism and the other symbols that are used in the novel The Ice Candy Man, और explain the title significance of the novel Ice Candy Man और the Cracking India. The question can also be molded in the form of describe the historical background of the novel The Cracking India. इन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स में सिंपली हमने नॉवल की title significance that can be in the form of both Cracking India and Ice Candy Man, novel के Historical बैकग्राउंड या फिर पार्टीशन और इसके साथ साथ लेनी और ice candy man के करेक्टर पर फोकस करना है, जिससे अगर एग्जाम में इस नॉवल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसे इजीली अटेम्प्ट कर पाओगे। आज के लेक्चर में हमने Bapsi Sidhwa के नॉवल ice candy man और Cracking India की detailed summary, important quotes, themes और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। So that's all for today. Thank you so much for watching this video. I hope आज का लेक्चर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो में यूज होने वाले तमाम notes के पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। The link is also pinned in the comment section, so please check it out. अगर आज का लेक्चर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव था तो वीडियो को लाइक शेयर करके एक अच्छा सा कमेंट भी कर दें। अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। इंग्लिश कोर्सेज से रिलेटेड डिटेल इन्फॉर्मेशन को गेन करने के लिए आप मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। Also you can suggest any new topic in the comment section. So guys, take care of yourself. इंशाल्लाह we will meet in the upcoming video lecture. Till then, अल्लाह हाफिज़।